कोई घटना घटने के बाद जब पुलिस के हाथ उन अपराधियों तक नहीं पहुंच पाते या यूं कहें कि अपराधी गिरफ्तार नहीं हो पाते, तो हम खबर नवीस अक्सर यह कहा करते हैं कि आखिर पुलिस क्या कर रही है। इतनी बड़ी घटना घट गई और पुलिस के हाथ खाली हैं, यानी अब अभी तक आरोपी गिरफ्तार नहीं हुए। लेकिन इस घटना के बाद जो ये समय गुजर रहा है, इसमें यह कह देना कि अपराधी गिरफ्तार नहीं हुए हैं, अभी तक पुलिस क्या कर रही है, पूरी तरह से जल्दबाजी होगा, क्योंकि इस घटना के बाद पुलिस गंभीरता पूर्वक साथ ही साथ त्वरित होकर छापेमारी कर रही है उनकी गिरफ्तारी को लेकर। अब आप यहाँ पूछेंगे हम घर किस घटना का जिक्र कर रहे हैं, तो आपको हम बताएं यहाँ कि यूपी के सोनभद्र जिले से दो लड़कियां GARHWA जिले के बंसीधर अनुमंडल इलाके में आई हुई थी अपना आधार कार्ड बनवाने। उस आधार कार्ड बनने के दरमियान कुछ उसमें त्रुटि आता है, तो फिर से उन्हें घर को लौटना होता है। वह देर शाम अपने रिश्तेदार के साथ घर को लौट रही थी। इसी बीच जंगल में उनका पीछा करते हुए कुछ बाइक पर बारह लड़के वहां पहुंचते हैं और उन लड़कों द्वारा उन लड़कियों के रिश्तेदार के साथ सबसे पहले मारपीट की जाती है और उन लड़कियों को जंगल में खींच कर ले जाया जाता है, जहां उनके साथ दुष्कर्म जैसी घटना को अंजाम दिया जाता है। यानी उन दोनों लड़कियों के साथ बारह लड़कों द्वारा गैंग रेप की घटना को अंजाम दिया गया। इस घटना के बाद जो रिश्तेदार वहां पर थे उस लड़की के, उसके द्वारा फ़ोन किया जाता है, पुलिस वहां पहुंचती है, तब तक अपराधी सारे आरोपी भाग खड़े होते हैं। लड़कियों को मेडिकल जांच कराया जाता है, उनसे बयान लिया जाता है, सारी बात सामने आती है किस तरह घटना घटी। और इसी घटना का हम जिक्र यहाँ कर रहे हैं। लेकिन इस घटना के बाद जिले के पुलिस कप्तान श्रीकांत सुरेश राव द्वारा पूरी तरह से घटना को गंभीरता से लिया गया है और साथ ही जिस इलाके में घटना घटित हुई है वहाँ के जो डीएसपी हैं अजीत कुमार, उनके नेतृत्व में एसपी ने तत्काल एक टीम का गठन किया है कल देर शाम ही, और उस टीम के द्वारा लगातार छापेमारी की जा रही है। जिस तरह लड़की द्वारा जो बताया गया है उसके साथ साथ पुलिस जो अपने छापेमारी में जो कड़ी जोड़ती है गिरफ्तारी को लेकर, उस सारी कड़ियों को जोड़ते हुए पुलिस छापेमारी कर रही है। पुलिस का अधिकारियों का साफ कहना है कि जल्द से जल्द सभी आरोपी जो सभी दुष्कर्मी हैं वो गिरफ्तार होंगे।
तो यहाँ हम यह न न कहें कि पुलिस कार्रवाई नहीं कर रही है, पुलिस छापेमारी कर रही है और जल्द से जल्द गिरफ्तारी का दावा भी कर रही है। लेकिन उस अब गिरफ्तारी भी हो जाएगी, सभी दुष्कर्मी पकड़े जाएंगे। लेकिन हम यहाँ यह बात जरूर कहना चाहेंगे, पुलिस यह सुनिश्चित करे, प्रशासन यह सुनिश्चित करे कि फास्ट ट्रैक कोर्ट के जरिए न्यायालय को भी यहाँ पर इस पर पहल करना होगा, न्यायिक अधिकारियों को भी, कि जो ये दुष्कर्मी द्वारा इस घटना को अंजाम दिया गया है उन्हें कड़ी से कड़ी सजा मिले, ताकि आइंदे कोई भी अगर यह गलत मंसूबा पाले तो इस कड़ी कार्रवाई को देख उनकी रूह कांप जाए।